हर औरगन को इवर एक-एक सिंगल फाइवर्म बड़ी को ब्लट सप्लाई चाहिए उसको अक्सीजन चाहिए उसको न्यूट्रियन ग्लुकोई चाहिए और वो कहां से आएगा वो आएगा आपके ब्लट वैसल्स के तुरूब ब्लड के थुरू तो जब भी आपके ब्लड में क्लॉट बनता है चाहे कारण उसका जो भी हो चाहे वो डाइपर टेंशन डायवेटीज कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाना डिसलाइपीडीमिया सीडेंट्री लाइपस्टाइल सटेन डिफिशेंसी न्यूट्रियंस डिफिशेंसी इन सब की वज़ा से वहां पर बनता है वेसल्स में बड़े वेसल्स हो सकते हैं मीडियम साइज के वेसल्स होता के चोटे साइज के वेसल्स होते हैं तो जनरली देखा जाता है कि जो चोटे साइज के वेसल्स है जो की आपके हाइपर टेंशन और डायवेटीज में ज्याद खत्म होने लगती हैं डैमेज होने लगती हैं मरने लगती हैं और एकॉर्डिंगली उसके आपके बॉड़ी में सिप्टम्स आता है जो आप लेके डॉक्टर के पास आते हैं जैसे हाथ पैर में जिंजिन करना चलने में इंबैलेंस होना रात और जनरली देखा जाता है कि जो इसको निउरोपेथी बोलते हैं और निउरोपेथी की वज़े से क्या होता है हाथ में सुई जैसा चुपना और ये जेनरली देखा जाता है कि रात के टाइम में ये ज़्यादा होता है रात में जब आप बिलकुल सान तकेले होते हैं जब muscles को और ये nerves को आपको supply properly नहीं मिलता है blood का, oxygen और glucose का, तो आप देखेंगे कि ये आपको एक pain देता है, कभी-कभी किसी लोग बोलते है burning sensation होता है, कोई लोग बोलते हैं कि सुई की तरह चुपता है, कोई लोग बोलते हैं हलका मिटा-मिटा दर्द होता है, कोई लोग बोलते हैं कि muscle अकड़ जाती है, तो ये सारी problems धीरे-धीरे, और ये कहीं भी हो सकता है, आप generally ये पैर से सुरू होता है, फिर ये हाथ में आता है, लेकिन ये अलग तरीके से भी हो सकता है, तो ये multiple metabolic disorder की वज़े से हो सकता है, diabetes की वज़े से हो सकता है, और भी बहुत सारी भीमारिया है, लेकिन जब भी आपको इस तरह के problems आती हैं, तो जब आप doctor के पास आते हो, हमारे पास होते हैं, तो कुछ-कुछ अलग अलग तरह की ज़ाच होती है, सबसे पहले तो हम आप लोग का metabolic screen करते हैं, जो general blood test करते हैं, फिर आपकी कुछ नस की भी ज़ाच करते हैं, जिसे nerve conduction studies बोला जाता है, और उसमें हम देखते हैं कि आपके body में generally कौन-कौन से नस आपकी damage हो रहे हैं, और damage के अलग-अलग प्रकार हैं, क्योंकि नस में अलग-अलग layers होती हैं, जैसे आपके घर के दिवाल में अलग-अलग layers होती हैं, उसी तरह नस में layers होती हैं, और वो जाच से हमको पता चलता है कि यह किस तरह बोला जाता है कि वो एक्जोनल हो सकता है वो डी मैलनेटिंग हो सकता है तो यह अलग-अलग कारवियों की वज़े से होता है उसका पता लगा के कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो एक्यूट होती है क्यूट करने का मतलब उसका तुरंत आपने इलाज करना है नहीं तो फिर पर्मानेंट डैमेज की हो जाता है कुछ चीज़ें होती है कि जो क्रॉनिक होती है और वो काफी सालों से चलता रहा है जो इसमें बहुत अच्छा अग्जांपूल आपका डैमिटेस का काफी सारों से नर्म में डैमेज आता है आप इसको एबोईट करते रहते हैं दीरे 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 तो जब आप डॉक्तर के पास आते हैं तो यह हमको पता चलता है कि प्राब्लम आखिर है कहां पर और यह किस तरह की प्राब्लम है इसे की जरूत है या इसे आप क्रोनिक बाकी बीमारियों की तरह इसका इलाज कर सकते हैं तो जनरली इस मोड से हम लोग पेशेंट को ट्रीट करते हैं अभी आपने बहुत सार एलक्षिन बता है पैरों में जंजनाहट होती है कमजोरी होने लगती है लेकिन क्या को यह से चल्साल चाली साल कि हमारे पैर में जलन हो रही है हमने पहले सोचा यह सूज चेंज कर लिए सौक चेंज कर लेकि नहीं हो रहा है और छब हमारे पास हम उनका टेस्ट करते हैं तो तो जैसे ही आपको लगे इनिशेली अगर आप एक दो हफटा आप जो अपना घर पे देख करते हो अगर उससे आपको आराम नहीं मिल रहा या आपको कुछ ज्यादा डाउट होता है तो डेफिनेटली आप फर्स्ट इंस्टांस में ही डॉक्टर के पास आए क्योंकि जितना अर्ली हम डाइगनोज कर लेंगे उतना अच्छा इलाज कर पाएंगे